Well, first of all <clears throat> मेरे गुरुदेव को क्रेडिट जाती है सब, क्योंकि जब तक मैंने ये साधना शुरू नहीं की सहज मार्ग की अंडर श्री रामचंद्र मिशन, उससे पहले मेरा एक ही ख्याल था कि आप संन्यासी हो सकते हो और ईश्वर प्राप्ति की ओर जा सकते हो, नहीं तो गृहस्थ हो के पड़े रहो इस दुनिया में, चक्कर खाते रहो। ये मेरा इम्प्रेशन था। तो इसलिए मैंने संन्यास लेने का इरादा किया। लेकिन मेरा संन्यास बारह घंटे से ज़्यादा नहीं हुआ। मैं बताता हूँ कैसे। सुबह निकल गया गांव से, नर्मदा किनारे बैठ गया, गांव मेरा नज़दीक था, पूरा दिन वहाँ रहा। वो शिव टेम्पल में अघोरी बाबा रहते थे। अघोरी बाबा का एक बुजुर्ग बंदा था और बंदा थे। शाम सनसेट होते उन्होंने मुझे पूछा कि सुबह से इधर आया है, क्या करना चाहते हो? मैंने बोला आपके साथ आऊँगा, मैं आपकी सेवा करूँगा, मुझे आपका शिष्य बना लो। तो उनकी आंखों में आंसू आ गए। बुजुर्ग थे कि बेटा मैं तेरी जैसी उम्र में ही घर छोड़ दिया था, अभी तक मुझे कुछ प्राप्त नहीं हुआ है, शांति भी नहीं मिली है, एक्चुअली मैं भूख मंगा हो गया हूँ, बेगर बन गया हूँ, भीख मांगते हैं हम लोग अब। उनके पास बारह तेरह ये सब थे अघोरी बाबा। तो मुझे कहा तू घर वापस चला जा, तुझे तेरे गुरु मिलेंगे, तुझको ढूंढने आएंगे वो। तो मेरा संन्यास सुबह से शाम तक भी नहीं रहा। <laughs> और सही में जैसे उन्होंने कहा आपके गुरु आपको ढूंढ लेंगे, वैसे ही वो मिल गए मुझे अहमदाबाद में। मेरी पढ़ाई वहाँ हो रही थी, जो हमारा ट्रेनिंग जो करती थी वो प्रिसेप्टर सहज मार्ग की ट्रेनर थी। और पढ़ते पढ़ते ध्यान किया, मैरिज के बाद ध्यान किया, तो बिजनेस वर्ल्ड में भी ध्यान किया। आपकी ओर हम बात कर रहे हैं, आपके संग बात कर रहे हैं। जो मेरा हृदय है ईश्वर के साथ जुड़ा रहता है। आपके साथ बात करता हूँ तो क्या वो टूट जाएगा संबंध? नहीं टूटता है। जैसे कोई किसी को प्यार करता है बहुत इंटेंसली, वो खाना तो खा सकता है ना, उनको याद करते करते। मूवीज़ भी देखते हैं, उनको भी काश वो मेरे साथ होती, अभी मैं मूवी देख रहा हूँ, बट वो डिस्टर्ब नहीं करता है। वो पढ़ता है तो अभी उनके हृदय में उनके ही ख्याल आते रहते हैं। तो आप धंधा करो या रोमांस में हो या कुछ पढ़ रहे हो या लेटे हो, भगवान की याद में कोई रुकावट तो करता नहीं है। तो आध्यात्मिकता और भौतिकता का समन्वय होना है, इंटीग्रेशन होना है। अपने देश में ऋषि मुनि थे, आप पूरे देश का वो देखो, आप evolution of spirituality in India specially, ऋषि मुनि जो थे, हाँ, उनकी दे दे हैड गृहस्थ जीवन है ना, वो भाग दौड़ नहीं थे वो लोग। बाद में जैसे जैसे हिंदुइज्म में करप्शन आता गया, वैसे वैसे ऐसे एबरेशन होने लगा और दिखावा करने के लिए ये ब्रह्मचर्य बना, ये संन्यासी बना, वो बना, वो बना, मैं सब लोग ईश्वर प्राप्ति के लिए भागदौड़ कर रहे हैं। जितनी भी भागदौड़ करोगे ना, वो भागेगा ईश्वर से। ईश्वर तो सन्यासियों से हजारों मील दूर रहते हैं, गृहस्थ के जीवन में रहेंगे, उनके हृदय में रहेंगे, क्योंकि वो सेक्रीफाइस जो है ना घर में रह के, वो प्रेम सिखाता है और ईश्वर प्रेम का भूखा है। जिसने घर छोड़ दिया, माँ बाप को छोड़ दिया, बच्चों को छोड़ दिया, उसको भगवान कैसे मिलेगा? हमारा धर्म क्या कहता है? ईश्वर अंतर्यामीन है, ये मेरे हृदय में है। श्री कृष्ण क्या कहते हैं? हृदय में पश्यसि, मुझे आपके हृदय में मेरी अनुभूति करो। वेद उपनिषद में सौ से ज़्यादा रेफरेंसेस है हार्ट के, हृदय के। एक भी जगह पे, मैं फिर से दोहराता हूँ, एक भी जगह के वेद उपनिषद में मंदिर का जिक्र है ही नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि वो अंतर्यामीन में मानते हैं, अंदर है वो। उनकी महसूसी उनको अंदर महसूस होता था, जहाँ भी उनकी नज़र गई वहाँ वो रिफ्लेक्ट होते थे। आकाश में देख लिया, नदियों में देख लिया, पर्वतों में देख लिया, पा पेड़, श्रब्स, फ्लावर्स, पानी सब देख लिया, वहाँ उसमें ईश्वर दिखाई देते हैं, अनुभूति होती थी उनको। इसीलिए ये जो रिचुअल चलते आए हैं, पूजा, नदी की पूजा, पर्वतों की पूजा, आकाश की पूजा, ये रिचुअल रह गया है। आज अभी भी रिचुअल है, लेकिन लोगों को पता नहीं है क्यों है। लोग करते रहते हैं, अनुभूति नहीं है, लेकिन यही फॉल्ट है। जब अनुभूति नहीं होती है तो हम दिखावा बहुत करते हैं।
मैंने ये प्राप्त किया, मैंने, लेकिन जिसने अनुभूति किया है ना, वो चुप रहता है। ऋषि मुनि में अनुभूति थी, आज हम अनुभूति के बिना सबके पांव पड़ते हैं। तो आपका जो प्रश्न था कि आपने ये कॉरपोरेट वर्ल्ड में भी देख के यहाँ कैसे आ गए, इसमें कुछ मुसीबत नहीं है। बहुत सहज रूप से हम दोनों को एकमय कर सकते हैं। भौतिक जीवन में भी हम आध्यात्मिकता ला सकते हैं। आध्यात्मिकता का एक मीनिंग बतावे, जो भी आप करो प्रेम से करो। Another name for God is love. God is love, love is God, that's all. जब हम कृष्ण भगवान कहते हैं, वो थ्री, तीन चीज बताते हैं, कर्म, विकर्म, अकर्म। हम्म? सब लोग कर्म तो कर रहे हैं, उससे थोड़ा हायर है विकर्म, उससे भी हायर है अकर्म। अकर्म का मतलब है ऐसे काम करो कि जिसकी असर आपके हृदय पे न पड़े। एग्जाम्पल दोहराता हूँ। माँ, बच्चा एक बजे उठ गया, नींद में से उठा दिया, रोता है, माँ उसको दूध देगी। ब्रेस्ट फीडिंग नहीं है तो बॉटल भी देगी, गर्म करके, थोड़ा वार्म करके। वो गालियाँ नहीं देगी, हंसते हंसते करेगी। सपोज एक दिन माँ बीमार हो, हस्बैंड की बारी आ गई, हाँ, वो बोलेगा, करेगा भी शायद, लेकिन सुबह याद करवाएगा, ये देखो मैंने ये किया, तो ही विल रिपीट इट. माँ कभी एक बार भी रिपीट नहीं करेगी। जहाँ प्रेम है वहाँ कर्म की असर नहीं होती है, वो अकर्म बन जाता है। हम कर्म फल की बात करते हैं ना, कर्मा एंड रिजल्ट, इसमें कुछ होता ही नहीं है उसका, न पुण्य है न पाप है। जहाँ न पुण्य है न पाप है वो अकर्म हो जाता है, उसके संस्कार नहीं बनते हैं, तो पूरा जीवन अकर्मी हो जावे तो you are not recycled. Recycling meaning no birth, तो मोक्ष हो जाता है। मोक्ष का मतलब ऐसा भी नहीं है कि आप नहीं जन्म होगा आपका, आपके पास स्वतंत्रता है, फ्रीडम है। आना चाहूँ आ जाओ, नहीं आना चाहे तो नहीं आओ। That is a true moksha. Otherwise आप नहीं आ पाओगे, वो भी तो एक जेल हो गई, सेंटेंस टू ब्राइटर वर्ल्ड। <laughs> कि रामकृष्ण परमहंस का जीवन देखो, बचपन से ही वो ऐसा बंदा था, पागल, ईश्वर के प्रति पागल। और मैंने देखा कि पागलपन जब तक नहीं आए तब तक ईश्वर प्राप्ति नहीं हो सकती है। लेकिन उनको बचपन से ही ऐसा था। जब उनकी मैरिज होने वाली थी ना, <clears throat> तो सगाई के पहले उन माँ और पिता लड़की को देखने उसको ले गए। तो माँ ने, माँ तो उस ज़माने में माँ लोग नहीं जाते थे दूसरे, तो उन माँ ने एक रुपया दे दिया रामकृष्ण को, कभी ज़रूरत पड़ गई। तो रामकृष्ण जाते ही जो लड़की थी ना, उसका पाँव पकड़े और एक रुपया वहाँ उसके पाँव में रख दिए। तो लड़की के सब लोग नाराज हो गए, तो कैसा लड़का है, पागल लगता है। पर लड़की समझ गई, शारदा देवी, इससे ही शादी करूंगी मैं। और उनके बारे में उन्होंने जो कुछ भी किसी ने लिखा है कि ऐसा करते थे वैसा करते थे, रोते थे। उनमें एक तरह की इतनी प्रेम की पराकाष्ठा हो गई। माँ के बिना वो खाते भी नहीं थे, जब माँ बोले नहीं खा तब तक वो खाते ही नहीं थे, जिद करते थे। तो हर पेज पे आप पढ़ोगे ना, आपको रोना आएगा। थोड़ा धीरे धीरे पढ़ो आप रामकृष्ण परमहंस की जो है किताबें हैं। इसका नाम शुरू किया था हमारे गुरुदेव ने, श्री रामचंद्र मिशन, क्योंकि उनके गुरु का नाम रामचंद्र जी था, तो ये उनकी याद में पूज्य भाव से उन्होंने ये शुरू किया। मैंने क्यों एडेड नाम रखा, एक श्री रामचंद्र मिशन तो है ही है, सहज मार्ग तो है ही है, लेकिन in the West and in some states in India जहाँ मिशन के नाम से लोगों को एलर्जी होती है, उसके लिए heartfulness रख दिया मैंने, उनको खुश करने के लिए, बस और कुछ नहीं है। एक बात बताता हूँ, मुंबई के पास हमने, हमारा एक प्रोग्राम था, मंडप था छोटा सा, हार्डली 3000 स्क्वायर फीट का सफ़ेद मंडप, और उस पर लिखा गया था श्री रामचंद्र मिशन इंग्लिश और मराठी में। तो जब लोग गांव में आते हैं मिशन, तो इतना गुस्सा किया है लोगों ने, इतना गुस्सा, वो almost they burn the tent down. ये तो क्रिश्चियन मिशनरी आ रही है,
हम्म, हाँ, उससे कनेक्ट कर लो।
हाँ मिशन के साथ। तो इतना इग्नोरेंस है लोगों में भी, तो इसकी वजह से मैंने सुबह, मेरी रात तो बहुत बुरी होती है <laughs> एक दो बजे तक लेटा रहता हूँ, लेकिन जब नींद नहीं आती तो मैं उसका सदुपयोग करता हूँ, उससे मैं बहकता नहीं हूँ, उससे दुख नहीं भी होता है, क्योंकि ईश्वर ने यदि यही सजा दी है न सोने की, तो उसका सदुपयोग करें। तो ध्यान में कभी-कभी बैठ जाता हूँ, दूसरों पे जो काम करना है वो कर लेता हूँ।
और उठते ही, सुबह उठते ही ट्राई करता हूँ चलने की अपना गार्डन में। सो वन आवर उसमें चला जाता है, पौधों को देखते हैं, पक्षियों को देखते हैं, उसको पानी देते हैं, सो गार्डनिंग में चला जाता है। आके स्नान करके खाना पीना हो जाता है। सत्संगी लोग आते हैं घर पे, या मैं आश्रम मेडिटेशन हॉल में आ जाता हूँ तो सत्संग हो जाता है। महाभारत की स्टोरी है, विचित्र वीर्या, वो इम्पोर्टेंट थे, वो बच्चे नहीं कर सकते थे। तो उन, और जब तक राजा का बच्चा नहीं होता उसका किंगडम में राजा नहीं कोई हो सकता, तो उनकी माँ को बहुत चिंता थी। तो उन्होंने उनके भाई को बुलाया, ऋषि सेज व्यास। सेज व्यास को एक मुहूर्त पे बुलाया कि ये मुहूर्त में इस रानी के पास जाना है। तो उनके तो भाभी थी वो। एनीवे, सेज व्यास आ गए पर्टिकुलर मुहूर्त में, सीधा वन से आ रहे थे, फर्स्ट क्वीन के चैम्बर में गए वो, उसको देख के वो घबरा गई, वो तो आंख बंद कर ली, जो करना है कर लो। ओके, वैसा ही दूसरी रानी के चैम्बर में गए, उनका ड्रेस सब कुछ अटायर देख के उनका ब्लड सर्कुलेशन ही बंद हो गया, पीला पीला शरीर हो गया। इसलिए कि ये फिर से नहीं करना पड़े और बच्चा हो जाए तो चलो ना अपनी जो दासी है उसको पकड़ते हैं, वो शायद फेवर करेगी। तो ऋषि को उनके पास भी भेज दिया और दासी तो बहुत खुश हो गई, मेरा अहोभाग्य खुल गया कि ऐसे ऋषि के साथ किसका नसीब होता है। तो she had welcoming attitude. और तीनों के बच्चे आपको पता है ना कौन कौन थे। फर्स्ट रानी का लड़का पैदा हुआ धृतराष्ट्र, अंधा निकला, आंख से भी और बुद्धि से भी, जानता है फिर भी अंधा दिखता, सब कुछ, डिसीजन भी अंधे के जैसा। दूसरा लड़का पांडु, जो माँ का ब्लड सर्कुलेशन हो गया, वो पीली हो गई उनकी शरीर स्किन, तो वो बच्चा भी ल्यूकोडर्मिक हो गया, पीला, उसके इसलिए उसका नाम पांडु हो गया। और तीसरा जो दासी पुत्र है विदुर, उससे बुद्धिमान कोई नहीं रहा। ये सबसे wisest of the lot in the kingdom. Even Lord Krishna used to consult him.
So this is the effect of attitude at the moment of conception. ऐसा भी नहीं कहता हूँ कि चाइल्ड मैरिज करो, 21-22 साल से कर लो।
से फीलिंग में जाएँगे आगे।
यदि मुझे फिर से जन्म लेना पड़े ना, तो I will marry at 18, go with my wife, wife to college, and with my graduation I will have a child. अभी मोस्ट चिल्ड्रन जो those who are delaying birth, even marriage, forget the birth, marriage भी डिले कर रहे हैं। Why? First of all, they want to try this girl, that girl, this boy, that boy. That freedom they want to enjoy. आप एक विचार करो, जिसने पहली बार जिसके प्रेम में पड़ा बंदा, उसको वो जिंदगी भर याद करता है। First experience is always the best experience. Second, third, they will all be, be third rated, even if it is from your wife. So, तकरार होती है। First experience was great. They compare, because मेरे पास बहुत चिट्ठियाँ आती है, इसलिए मैं बताता हूँ, ये मेरा पर्सनल अनुभव नहीं है। चिट्ठियाँ आती है कि मेरा जिसके साथ मेरे माँ बाप ने शादी करवाई ना, वो मेरे बॉयफ्रेंड जैसा नहीं है, ये, ये ठीक से नहीं कर पाता है। वो कंपेयर करते हैं, तो बाद में मुसीबत तो होने ही वाली है। आपने बहुत एक्सपेरिमेंट किए, कंपैरिजन की, तो जो अच्छा था उसके साथ तूने क्यों नहीं शादी की? तो नहीं की क्योंकि वो जात का नहीं था, आप भी सेल्फिश हो। तो ये बड़ा चक्कर वाला चीज़ है ऐसे। He had trained his dog. Dog कुत्ते को उन्होंने ट्रेन किए थे। वो क्या करता, बेल बजाता और बेल बजे कुत्ता सुनेगा तो उसको खाना देता। तो कुत्ते को एक तरह की ट्रेनिंग हो गई कि जब भी बेल बजे खाना मिलेगा, राइट। तो बेल बजाता और डॉक्टर, डॉक्टर कुत्ता भौंकते भौंकते आता, खाना मिल जाता, उसका मुंह सलाइवा से भर जाता था। जब भी बेल बजे सलाइवा इतना ओके। तो ऐसा ही एक्सपेरिमेंट उन्होंने बिल्ली के साथ किया। तो बिल्ली को खाना दे और उसके जो पेट में गैस्ट्रिक जूस कितना निकला वो मेज़र करते थे वो खाने से पहले, I mean वो उस समय जस्ट अबाउट टू गिव, वो जो सलाइवा अंदर या जूस होता है वो मेज़र करते थे।
उन्होंने क्या किया, एक दिन उसको खाना देते ही कुत्ते को बुलाया। कुत्ता भौंकता भौंकता आया, वो बिल्ली के हाल तो यू कैन इमेजिन, है ना। तो उसका जो जूस सीक्रेट होता था ना, वो बंद हो गया। तो फियर से ये परिणाम आते हैं। सपोज तेरे फ्यूचर हस्बैंड है, घर आए, लंच कर रहे हैं, तूने तेरा बकवास शुरू कर दिया और तू तुझे कुछ याद आ गया। सपोज तू खा रही है और हस्बैंड चिल्ला रहे हैं, डाइजेशन पे क्या असर होगा? शायद कोई भी चिल्लाता नहीं है, तू अकेली खा रही है, कुछ चिंता हो रही है, हस्बैंड नहीं मिल रहे हैं, हस्बैंड नहीं मिल रहे हैं, शादी कब होगी। तो ये विचार भी, आप कितना भी सात्विक फूड खा लो ना, उसका असर नहीं पड़ेगा। It depends in what state of mind you are eating. हाँ, ऑफ कोर्स फिजिकली और फिजियोलॉजिकली हर खाने की असर तो पड़ती ही है, है ना। लेकिन to me most important is this, in what state of mind it was cooked, what state of mind it was served, ambience around, and in what state of mind you are consuming it. That is very important. सब कुछ अच्छा है, बीबी को गाली दे दी, आज ये क्यों नहीं है? यदि आपका लंच डिनर लड्डू के बिना अधूरा रह जाता है तो वो लड्डू भी जहर बन जाता है। खाया नहीं फिर भी उनके ख्याल जहर पैदा करता है। सब ख्यालों की दुनिया है ये सब। You have to be freely accepting all. And as I was saying, we have to celebrate our differences. And that's what makes humanity rich. Not everybody can be at the same page. So we have to accept it with love, not out of helplessness.